सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग यह जानेंगे कि ऐसा कौन सा ग्रंथ है जो तत्व रहस्यों से भरा पड़ा हुआ है, जो एकदम हर तत्व के बारे में बारीक से बता सकता है। इस ग्रंथ के बारे में हम जानेंगे। चलिए देखते हैं, आप ध्यान से सुने और समझें। कहा गया है, श्रीमद् गीता एक छोटा सा ग्रंथ है, किंतु निष्काम कर्म और निष्काम भक्ति का जैसा तत्व रहस्य इसमें भरा हुआ है, वैसा एकत्र कहीं नहीं मिलता। श्रुति, स्मृति, इतिहास, पुराण आदि समस्त शास्त्रों का सार इसमें गागर में सागर की भांति भरा हुआ है। इसके अर्थ और भावों को समझकर धारण कर लेने पर, यानी उसके अनुसार अपना जीवन बना लेने पर और कुछ भी कर्तव्य शेष नहीं रह जाता। गीता का ही भली प्रकार से श्रवण, कीर्तन, पठन, पाठन, गायन, मनन और धारण करना चाहिए। फिर अन्य शास्त्रों के संग्रह की क्या आवश्यकता, क्योंकि वह स्वयं पद्मनाभ भगवान के साक्षात मुख कमल से निकली हुई है। पद्मनाभ कहने का भाव यह है कि यह गीता उन्हीं भगवान के मुख कमल से निकली है, जिनके नाभि कमल से ब्रह्मा जी का प्रादुर्भाव हुआ और ब्रह्मा जी के मुख से वेद प्रकट हुए, जो संपूर्ण स्रोतों के मूल हैं। अब यहाँ गीता कर्मयोग के विषय में विचार किया जाता है। गीता में कर्मयोग का जो स्वरूप दृष्टिगोचर होता है वह संक्षेप में इस प्रकार है, सुनिए आप ध्यान से। वर्ण, आश्रम, स्वभाव और परिस्थिति के अनुसार जिस मनुष्य के लिए जिन कर्मों का शास्त्रों में विधान है, जिनका अनुष्ठान करना मनुष्य के लिए आवश्यक कर्तव्य माना गया है, उन शास्त्र विहित स्वाभाविक कर्मों का न्यायपूर्वक अपना कर्तव्य समझकर अनुष्ठान करना, उन कर्मों में और उनके फलों में ममता, आसक्ति और कामना का सर्वथा त्याग करके कर्म की सिद्धि और असिद्धि में और उसके फल में सदा ही सम रहना तथा परमेश्वर को सर्वशक्तिमान, सर्वाधार, सर्वव्यापी, सर्वसुहृदय और सर्वप्रेरक समझकर एवं अपने को सर्वथा उनके अधीन मानकर समस्त कर्मों और उनके फलों को भगवान के समर्पण करना, उनकी आज्ञा और प्रेरणा के अनुसार उनकी पूजा समझकर जैसे वे करवाएँ, वैसे ही संपूर्ण कर्मों को करना। किंतु ऐसा करते हुए भी उन कर्मों में और उनके फलों में किंचन मात्र भी ममता, आसक्ति और कामना न रखना। भगवान के प्रत्येक विधान में सदा ही परम संतुष्टि रहना तथा उनके नाम, गुण, प्रभाव और स्वरूप का निरंतर चिंतन करना। इन कर्म योग को हम पाँच भेदों में विभक्त कर सकते हैं। केवल कर्मयोग, भक्ति गौड़ कर्मयोग, भक्ति सामान्य कर्मयोग, भक्ति प्रधान कर्मयोग, केवल भक्ति योग। केवल कर्मयोग देखते हैं इसमें क्या है। जिस साधन में ईश्वर की भक्ति यानी भजन, ध्यानादि रूप उपासना का सम्मिश्रण नहीं रहता और केवल निष्काम तथा अनासक्ति भाव से कर्म का अनुष्ठान किया जाता है, वह केवल कर्मयोग है। केवल कर्मयोग का वर्णन गीता में यो मिलता है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा कर्म फल हेतुर्भू ते संयुक्त कर्मणि। तेरा कर्म करने में ही अधिकार है, उसके फलों में कदापि। इसलिए तू कर्मों के फल का हेतु मत हो, यानी ममता, आसक्ति और वासना से रहित हो तथा तेरी कर्म न करने में भी आसक्ति न हो। जो पुरुष संपूर्ण कामनाओं का त्याग कर ममता रहित, अहंकार रहित और स्पृहा रहित हुआ विचरता है, वह शांति को प्राप्त होता है। हे अर्जुन, जो पुरुष न किसी से द्वेष करता है और न किसी की आकांक्षा करता है, वह कर्मयोगी सदा संन्यासी ही समझने योग्य है, क्योंकि राग द्वेष, हर्ष शोक आदि द्वंद्वों से रहित पुरुष सुखपूर्वक संसार बंधन से मुक्त हो जाता है। जो पुरुष कर्म फल का आश्रय न लेकर करने योग्य कर्म करता है, वह संन्यासी है तथा योगी भी है। और केवल अग्नि का त्याग करने का संन्यासी नहीं है तथा केवल क्रियाओं का त्याग करने वाला योगी नहीं है। जिस काल में न तो इंद्रियों के भोगों में और न कर्मों में ही आसक्त होता है, उस काल में सर्व संकल्पों का त्यागी पुरुष योगारूढ़ कहा जाता है। उपयुक्त सभी श्लोकों में कर्म और उसके फल में आसक्ति और कामना आदि का त्याग करते हुए, यानी निष्काम भाव से ही कर्म का करने का आदेश एवं संकेत है। अतः इनमें केवल कर्मयोग का ही वर्णन है, भक्ति का सम्मिश्रण नहीं है। इसी प्रकार गीता में केवल कर्मयोग विषयक और भी बहुत से श्लोक हैं। भक्ति गौड़ कर्मयोग देखते हैं। जिस साधन में कर्म की तो प्रधानता है, किंतु साथ में ईश्वर की भक्ति का भी संबंध है, वह भक्ति गौड़ कर्मयोग है। भक्ति गौड़ कर्मयोग का वर्णन गीता में यो मिलता है। हे अर्जुन, वेद तीनों गुणों के कार्य रूप समस्त भोगों और उनके साधनों का प्रतिपादन करने वाला है। इसलिए तो उन भोगों एवं उनके साधन में आसक्तिहीन, हर्ष, शोकादि द्वंद्वों से रहित नित्य वस्तु परमात्मा में स्थित योगक्षेम को न चाहने वाला और स्वाधीन अंतःकरण वाला हो। यहाँ आगे पीछे कर्मयोग का प्रसंग है और इस श्लोक में नित्य सत्य स्वस्थ यानी परमात्मा में स्थित होने का आदेश है। अतः इस कर्मयोग में भक्ति का भी सम्मिश्रण है। इसी प्रकार इसी प्रकार से आगे भी बताया गया है। इसलिए तू निरंतर आसक्ति से रहित होकर सदा कर्तव्य कर्म को भली भांति करता रह, क्योंकि आसक्ति से रहित होकर कर्म करता हुआ मनुष्य परमात्मा को प्राप्त हो जाता है। यद्यपि तीसरे अध्याय में प्रधानतया कर्मयोग का ही विषय है, तथापि प्रकरणवश कोई कोई श्लोक भक्ति गौड़ और भक्ति प्रधान कर्मयोग भी आ गया है। जैसे तीसरे अध्याय के उक्त उन्नीसवें श्लोक में तो भक्ति गौड़ कर्मयोग का और तीसवें श्लोक में भक्ति प्रधान कर्मयोग का वर्णन है।
उन्नीसवें श्लोक में अनासक्त भाव से कर्म करने का आदेश होने से उसमें निष्काम कर्म की प्रधानता है, क्योंकि आसक्ति के अभाव के अंतर्गत ही कामना का अभाव है और इस साधन के फलस्वरूप साधन को परमात्मा की प्राप्ति हो जाती है। अतः भगवत प्राप्ति का उद्देश्य होने से कर्मयोग के साथ भगवान की भक्ति भी मानी गई है। इसी तरह कर्मों के फल में मेरी स्पृहा नहीं है, इसलिए मुझे कर्म लिप्त नहीं करते। इस प्रकार जो मुझे तत्व से जान लेता है, वह भी कर्मों से नहीं बचता। जिसको कर्मों के फलों की स्पृहा परवाह नहीं करता, वह निष्काम कर्मयोगी है। और कर्मफल स्पृहा न होने के कारण भगवान को कर्म लिप्त नहीं करते। यो भगवान को जानना भगवान की भक्ति है। अतः इस श्लोक कर्म योग के साथ भगवान की भक्ति गौण मानी गई है। भक्ति सामान्य कर्मयोग देखते हैं। जिस साधन में कर्म की प्रधानता होने पर भी ईश्वर भक्ति की भी प्रधानता रहती है और भक्ति सामान्य कर्मयोग है। जैसे इसलिए वेद मंत्रों का उच्चारण करने वाले श्रेष्ठ पुरुषों की शास्त्र विधि से नियत यज्ञ, दान और तप रूप क्रियाएँ सदा ओम इस परमात्मा के नाम को उच्चारण करके आरंभ होती है। तद अर्थात तद नाम से कही जाने वाले परमात्मा ही यह सब है। इस भाव से फल को न चाहकर नाना प्रकार की यज्ञ, तप रूप क्रियाएँ अर्थात दान रूप क्रियाएँ कल्याणकारी इच्छा वाले पुरुषों द्वारा की जाती है। यहाँ चौबीसवें श्लोक में भगवान के नाम ओम का उच्चारण करके कर्मों को करने का प्रतिपादन है और पच्चीसवें श्लोक में कहा हुआ है, तत् शब्द ईश्वरवाचक है। इसलिए इन दोनों श्लोकों में कर्म योग के साथ भक्ति का भी मिश्रण है। इस प्रकार ध्यान से देखें और सुने। कर्मयोग कहते हैं, जिस परमेश्वर से संपूर्ण प्राणियों की उत्पत्ति हुई है और जिससे यह समस्त जगत व्याप्त है, उस परमेश्वर की अपने स्वाभाविक कर्मों द्वारा पूजा करके मनुष्य परम सिद्धि को प्राप्त हो जाता है। इसमें कर्म की प्रधानता होते हुए भी ईश्वर की भक्ति का पर्याप्त सम्मिश्रण है। अठारहवें अध्याय के बयालीसवें श्लोक में ब्राह्मण के तैतालीसवें में क्षत्रिय और चौवालीसवें वैश्य तथा शूद्र के स्वाभाविक कर्मों का वर्णन करने के पश्चात पैतालीसवें में भगवान ने अपने अपने स्वाभाविक कर्मों में भली भांति लगा हुआ मनुष्य जिस प्रकार से कर्म करके परम सिद्धि को प्राप्त होता है, उस विधान को तो ऐसा अर्जुन से कहकर इस छियालीसवें श्लोक में उसी की यह विधि बताई है। परमात्मा से ही संपूर्ण जगत के प्राणी उत्पन्न होते हैं और परमात्मा में सब में व्यापक है। ऐसा समझकर अपने अपने कर्तव्य कर्मों द्वारा भगवान की पूजा करने से परम सिद्धि मिलती है। अतः सबकी सेवा भगवान की ही सेवा है। यो प्राणी मात्र में भगवत करके उनकी सेवा रूप ईश्वर पूजा करना यह भक्ति भाव है और सेवा रूप कर्म करना कर्म है। इसमें कर्म की प्रधानता होती हुई भक्ति की प्रधानता है। अतः यह भक्ति सामान्य कर्मयोग है। भक्ति प्रधान कर्मयोग जिसको देखते हैं, जिस साधन में भक्ति की प्रधानता हो, कर्म गौण हो, वह भक्ति प्रधान कर्मयोग है। जैसे परंतु जो मेरी परायण रहने वाले भक्तजन संपूर्ण कर्मों को मुझमें अर्पण करके मुझ सगुण रूप परमेश्वर को ही अन्य भक्ति योग से निरंतर चिंतन करते हुए भजते हैं। सब कर्मों को मन से मुझमें अर्पण करके तथा समबुद्धि रूप योग को अवलंबन करके मेरी परायण और निरंतर मुझमें चित्त वाला हो। इन दोनों ही श्लोक में शास्त्र विहित कर्मों का करना तो कर्म है और कर्मों को भगवान के समर्पण करना, उनकी परायण रहना तथा अन्य भक्ति योग से उनका निरंतर चिंतन करते हुए भजना, इनमें भक्ति ही प्रमुख है। अतः यह भक्ति प्रधान कर्मयोग है। भक्ति प्रधान कर्मयोग भी दो भेद हैं, भगवत तर्पण, भगवत अर्थ।
भगवत दर्पण कर्म वह है जिसमें जो कुछ भी शास्त्र विहित कर्म किया जाता है, वह भगवान के अर्पण करके किया जाता है। यानी यह सब कुछ भगवान का है, मैं भी भगवान का हूँ और मेरे द्वारा जो कर्म होते हैं वे भी भगवान के ही हैं। यूँ समझकर भगवान के आज्ञा अनुसार भगवत तर्पण बुद्धि से कर्म किया जाता है। भगवान ने गीता में अर्जुन से कहा है, क्या कहा है उसको भी ध्यान से सुने। कहते हैं, हे अर्जुन, तू जो कर्म करता है, जो खाता है, जो हवन करता है, जो दान देता है और जो तप करता है, वह सब मेरे अर्पण कर। इस प्रकार जिसमें समस्त कर्म मुझ भगवान के अर्पण होते हैं, ऐसे संन्यास योग से युक्त चित्त वाला तू शुभाशुभ फल स्वरूप कर्म बंधन से मुक्त हो जाएगा और उनसे मुक्त होकर मुझको ही प्राप्त होगा। यह भगवत तर्पण कर्म है। भगवत कर्म वह है जो भगवत प्राप्ति, भगवत प्रेम अथवा भगवान की प्रसन्नता के लिए भग भगवदानुसार किया जाता है। जैसे यदि तू प्रयुक्त अभ्यास में भी असमर्थ है तो केवल मेरे लिए कर्म करने के ही परायण हो जा। इस प्रकार मेरे निमित्त कर्मों को करता हुआ भी मेरी प्राप्त रूप सिद्धियाँ ही प्राप्त होगा। केवल भक्ति योग। जिस साधन में केवल भक्ति ही हो, कर्म योग का मिश्रण न हो, वह केवल भक्ति योग है। जैसे हे अर्जुन, जो पुरुष मुझमें अन्य चित्त हुआ सदा ही निरंतर मुझ पुरुषोत्तम को समर्पण करता है, उन नित्य निरंतर मुझमें युक्त हुए योगी के लिए मैं सुलभ हूँ, अर्थात उसे मैं सहज ही प्राप्त हो जाता हूँ। जो अन्य प्रेमी भक्तजन मुझ परमेश्वर को निरंतर चिंतन करते हुए निष्काम भाव से भजते हैं, उन नित्य निरंतर मेरा चिंतन करने वाले पुरुष का योग क्षेम मैं स्वयं वहन करता हूँ। निरंतर मुझमें मन लगाने वाले और मुझमें ही प्राणों को अर्पण करने वाले भक्तजन मेरी भक्ति की चर्चा के द्वारा आपस में मेरे प्रभाव को जानते हुए तथा गुण और प्रभाव सहित मेरा कथन करते हुए ही निरंतर संतुष्ट होते हैं और मुझ वासुदेव में ही निरंतर रमण करते हैं। उन निरंतर मेरे ध्यान आदि में लगे हुए और प्रेम पूर्वक भजने वाले भक्तों को मैं वह यथार्थ ज्ञान रूप योग देता हूँ, जिससे वे मुझको ही प्राप्त होते हैं। मुझमें ही मन को लगा और मुझमें ही बुद्धि को लगा, इसके अनंतर तो मुझमें ही निवास करता है, इसमें कुछ भी संशय नहीं है। इस जो पुरुष अव्यभिचारी भक्ति योग के द्वारा मुझको निरंतर भजता है, वह भी सत्व, रज, तम इन तीनों गुणों को लांघ कर सच्चिदानंद घन ब्रह्म को प्राप्त होने के लिए योग्य बन जाता है। हे अर्जुन, तू मुझमें मन वाला हो, मेरा भक्त बन, मेरा पूजन करने वाला और मुझको प्रणाम कर। ऐसा करने से तू मुझे ही प्राप्त होगा। यह मैं तुझसे सत्य प्रतिज्ञा करता हूँ, क्योंकि तू मेरा अत्यंत प्रिय है। उपयुक्त श्लोक में यज्ञ, दान, तप आदि कर्मों का उल्लेख नहीं है। केवल अन्यन्य और निष्काम भाव से निरंतर भगवान का चिंतन करना, उन्हें प्रेम पूर्वक भजना, उनके गुण प्रभाव का कथन करना, मन बुद्धि को उन्हीं में लगा देना एवं उन्हीं की उपासना करना आदि का ही वर्णन है, जो सभी भक्त के ही वाचक हैं और उन सब का फल भगवान की प्राप्ति है। गीता में भगवान ने अर्जुन को निमित्त बनाकर सारे संसार के लिए ही अपनी अनन्य भक्ति का निरूपण किया है। इन श्लोकों के सिवाय केवल भक्ति विषयक और भी बहुत से श्लोक मिलते हैं। ऊपर कर्मयोग के जो पांच प्रकार बताए गए हैं, उनमें से किसी एक का भी साधन करने से मनुष्य को परमात्मा की प्राप्ति हो सकती है। यह नहीं, इन पांचों प्रकार के जितने भी श्लोक ऊपर बताए गए हैं, उनमें से किसी भी एक श्लोक के अनुसार अपना जीवन बना लेने पर परमात्मा की प्राप्ति हो जाती है। फिर जो अपने अधिकारानुसार संपूर्ण गीता के अनुकूल ही अपना जीवन बना लेता है, उसको परमात्मा की प्राप्ति हो जाए, इसमें तो कहना ही क्या। इस कर्मयोग के अतिरिक्त ज्ञान योग के द्वारा भी परमात्मा की प्राप्ति होने के बहुत से श्लोक गीता में हैं, किंतु यहाँ उसका प्रकरण न होने से उनका उल्लेख नहीं किया गया है। यहाँ तो कर्मयोग द्वारा परमात्मा की प्राप्ति होने का ही दिग्दर्शन कराया गया है। अतएव कर्मयोग के साधन को कर्मयोग के ऊपर निर्दिष्ट पांचों प्रकार में से अपनी रुचि के अनुसार किसी एक का भी श्रद्धा भक्तिपूर्वक तत्परता से साधन करना चाहिए। तो गीता जो है ज्ञान का भंडार है। इसमें से अगर आप थोड़ा भी किसी एक श्लोक का भी पालन करें, आपका कल्याण हो जाएगा, भगवत प्राप्ति हो जाएगी, चाहे ज्ञान योग के माध्यम से, चाहे कर्म योग के माध्यम से, चाहे भक्ति योग के माध्यम से। आप आगे बढ़ें और अपने को भगवत परमात्मा के समीप पाएँगे। क्योंकि जो ये जो गीता है, बड़ा ही मार्मिक ग्रंथ है। इससे व्यक्ति का कल्याण होना स्वाभाविक है। तो आप गीता को हर एक श्लोक को ध्यान से सुने होंगे और पढ़ने की कोशिश भी करें और समझें। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।